इस देश में जैन समाज के बारे में आए दिन खबरे सुनते रहते हैं लेकिन आज हम आपको एक ऐसे ही जैन समाज से जुड़े हुए व्यक्ति के बारे में बताएंगे जो आज के युवाओं को प्रेडना दे रहे हैं जीहां मुंबई के बोरीवली इलाके में रहने वाले और द्योगपती जैन मुनियों के मागदशन में चलने वाले पंकट्शा और पत्नी दिशाबेन की जो इन दिनों जैन धर्म मनाई जाने वाले सुवास पर्व में 47 दिनों तक उपासना तब कर भगवान की भक्ती में लीन हो गए थे आपको बता दें कि 47 दिनों तक किये गए इस उपासना के दौरान पंकट्शा ने आज की एश्वे आराम की जीवन में उपयोग होने वाली सभी वस्तू और उपकर्णों को त्याक कर भगवान की उपास ने जीवन में क्या कुछ बदलाव आता है इसके बारे में क्या कुछ कहना है पंकट्शा का आई आपको सुनाते हैं पंकर्ज भाई ये बताए कि आपने 47 जिन का उप्वास किया है कैसे ये पूरा आपने मैनेज किया है और क्या कुछ संदेश युवाओं को देना चाहते हैं ये अमेरा उद्यानतव का जो 47 डेस का उद्यानतव है वो परिपरण हुआ है और वो जो हुआ है वो देव गुरु और वडिल की गुरुपा से हुआ है हमें इसमें ये बताना है कि 47 डेस के अंदर हमें लाइट इलेक्रिसिटी टीवी या मुबाइल कोही भी इलेक्रिक उपकरण और यह मतलब समझो पानी का यूज भी जरासा भी नहीं किया है हम लोग टॉइलेट भी जाते है और थल्ला में जाते है तो मतलब कहीं पर भी जो चारित्रधरम जीसे साथ से महरासायब जो ब्यतित करते है तो एक मिनी चारित्रधर हम बोलते हैं कि जो महारा सहीब लाइफ टाइम करते हैं हम जो है वो 47 days का ये छोटा सा उसका ट्राइल है लेकिन उसके अंदर हमें ये पता चलता है कि हमेरी रिक्वाइमेंट वो कित्री छोटी है जब कि हम ये दुनिया भर का मलब पूरा मलब समझो हम लोग सीर पे लेके ब ये बताना है कि आज डिजिटल मीडिया में रात को बारा एक दो बज़े तक मतलब ये निवुटे तो ये बताना है कि दस बज़े के बार में कोई भी उपकरण यूज नहीं करना चीए नहीं तो आज के तारिक में यूपएडी डिप्रेशन वगरे में चली जाती है उसके लिए ये उद्यानतव से एक बार उद्यानतव करेंगे चारीत्र धर्म का आश्वाद लेंगे तो उनको पता चलेगा और वह कंपेरिजन दोनों में करेंगे कि संसार का कंपेरिजन और चारीत्र धर्म का कंपेरिजन तो उसके अंदर मैं गैरेंटी देता हूं कि चारीत्र ले सकते हैं तो मेरा एक ही कहना है कि उद्यान तब लोगों को यह लगता है कि इंपॉसिवल चीज जैसी है लेकिन आज के यह कार में भी बहुती देवगुरी की फुपा से यह काफी अच्छी तरह हो सकता है अप एक इंडेस्टिलिस्ट है तो किस तरीके से इंडेस्टिलिस तो क्या संदेश देना चाहते हैं तो उसके अंदर मैं गैरेंटी देता हूं कि चारीत्र धर्म का जो है वह उन्हें सही आस्वात और सही टाइम में मिलेगा एक बार संसार में आने के बाद में वह हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते युवापेडी अभी उनके हाथ में ताइ कि उद्यांत लोगों को यह लगता है कि यह इंपॉसिवल चीज जैसी है लेकिन आज के यह कार में भी बहुती देवगुरी की फुपा से यह काफी अच्छी तरह हो सकता है आप एक इंडेस्टिलिस्ट है तो किस तरीके से इंडेस्टिलिस्ट को आप मैसेज देना चाहें किस तरीके कम संसाथ्दों में वह अपने आपको भी सर्वाइव कर सकते हैं पीछे पीछे हमने देखा था कई सारी इंडेस्टिलिस्ट में सुसाइड भी कर लिया था तो क्या संदेश देना चाहते हैं आप मैं आज एक इंडेस्टिलिस्ट हूँ और चंदन माउट जाना चाहते हैं तो अपने व्यस्त पूरे दिन का अपना शिडूर रहता है उसमें हमने मतलब यह है कि हम जाई नहीं सकते हैं लेकिन एक बार हम लोग उसमें मतलब प्रवेश करते हैं तो जो आठ दिन के अंदर जो शांती मिलती है तो उसे साब से कि ताकि हमें खुद को अपना मतलब शरीर और आत्मा दोनों है तो जो आत्मा के लिए जो हमें टाइम देना है कि जो हमेरी लाइफ चली जाती है तो आत्मा के लिए हम लोग उसमें टाइम देते हैं और उसके अंदर उसकी जो शांती है वो हमें बहुत सारी अच्छी सांती मिलती है तो हमें कि यह कोई भी बड़े जो बिजनेसमें वगरे हैं उनको भी अपने इसाफ से टाइम निकालके इसके अंदर शुर्वार करनी चाहिए पूंकर जैसे आपने बताया कि 47 दिनों तक आपने इस कठिन तब को व्रत को आपने पालन किया लेकिन इस आज के समय में जब लोग आधुनिक शुक्षुद्याओं की और भाग रहे हैं लोग ज्यादा ऐसो अराम की जिन्दगी जीना चाहते और आपने कहा कि आज की जो प् आज के लोग के लेकशन कने काफी अच्छा लगा है तो मतलब यह जो चारीतर दर्म है वही सच्चा धर्म है लेकिन हम यह बिजनेस की मलब यह से संसार के चक्र में है तो उसके लिए कुछ नहीं कर पाते हैं लेकिन इसमें यह है कि इलेक्ट्रोनिक्स वगेरे मतलब या नहीं वो करते हुए यही दिनों में हम लोगों ने सत्संग करके जो आत्मा का अनुभव जो मतलब किया है और जो प्रभु के उपर सही स्रद्दा किया है तो उससे काफी सारा आनंद हमें मिला है तेंक्यो